आज का ये वीडियो अगर आप बहुत ध्यान से सुने और बाकायदा नोट्स बनाएं और एक बार, दो बार, तीन बार उस नोट्स को पढ़ें और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लेकर जाएं, तो वो आपके लिए एक जेट साबित हो सकता है जो आपको धक्का मार सकता है आपके लाइफ के ग्रोथ में। नमस्कार दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? आज मैं बताना चाहता हूं कि कैसे मालूम पड़ेगा कि आप बेवकूफ़ हैं या समझदार। तो ये बड़ा वेग है कि आप कितने इंटेलिजेंट हैं, कितने बेवकूफ़ हैं। तो स्पेसिफिक चीज़ों को लेकर के थोड़ी देर के लिए आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए कि आपका मनी मैनेजमेंट कैसा है, लॉजिक कैसा है, ग्रामर कैसा है, ड्राइविंग स्किल कैसी है, इमोशनल इंटेलिजेंस कैसा है, आप कम्युनिकेशन स्किल कैसी है, अगर आप पेरेंट्स हैं तो आप पेरेंट्स कैसे हैं। इन सब के बारे में दो मिनट के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिखिए कि कितना परसेंट आपको लगता है इसमें आप आते हैं। बहुत ज़्यादा इसके बारे में सोचिए मत, बस लिख दीजिए। जब आप कोई बड़े डिसीजन लेते हैं अपनी लाइफ के, तो आपको ये जानना होगा कि वो खुद लें या किसी एक्सपर्ट से पूछें। और अगर किसी एक्सपर्ट से पूछें तो हमको कैसे पता चलेगा कि वो एक्सपर्ट सचमुच में एक्सपर्ट है? क्या पता अगर हम बेवकूफ़ हैं तो किसी बेवकूफ़ आदमी को एक्सपर्ट मानकर उसकी बात माने तो वो मिस्टेक हो जाएगी। ये खास तरह का साइकोलॉजिकल बायस है, इसको बोलते हैं Dunning Krugger Effect, और मैंने इसका नाम दिया है एन पी एन पी के। ना पता है और ना ही तो पता करूंगा इफेक्ट। हम सब लोगों को अपनी ज़िंदगी में बहुत से सेक्टर्स में जहाँ जहाँ भी हम ग्रो करना चाहते हैं, या हो सकता है ऐसे बहुत से एरियाज जहाँ हमारे लिए बहुत ग्रोथ की पॉसिबिलिटी है, उसके बारे में हमको कोई मौका ही नहीं देना। हम अपने आप से पूछना ही नहीं चाहते कि हम उसमें कितना एक्सपर्ट हैं, हम पता ही नहीं करना चाहते ये सब चीज़ें। Dunning Krugger Effect में एक आध टेस्ट नहीं हुए हैं, सैकड़ों टेस्ट हुए हैं जहां पर लोगों को अलग-अलग सेक्टर्स में सी एज हैं, इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, ड्राइवर्स हैं, सबको ये लगता है कि हम बाकियों से बेटर हैं, और ख़ासतौर से जिस काम को काफ़ी सालों से कर रहे हैं। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स की एक टेस्टिंग हुई, उनसे पूछा गया कि आप अपने काम में कितने कॉम्पिटेंट हैं। एक कंपनी में बत्तीस परसेंट लोगों ने कहा कि हम टॉप फाइव परसेंट में आते हैं, और दूसरी कंपनी में बयालीस परसेंट ने कहा कि हम टॉप फाइव परसेंट पे आते हैं। फाइव परसेंट तो फाइव परसेंट होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने कहा कि हम सबसे टॉप पे हैं। वो आखिर जिस लेवल पे है उस लेवल से नेक्स्ट लेवल पे क्यों नहीं पहुंच पाते? उसका रीज़न है Dunning Krugger Effect. आपको खुद अपने बारे में देखिए, अगर आपको गाड़ी चलाने आती है तो आप अपने आप को कैसा ड्राइवर बोलेंगे? अमेरिका में अट्ठासी परसेंट ड्राइवर्स को लगता है कि वो बेस्ट ड्राइवर्स हैं। आप अपने आप को कैसा रेट करेंगे? और कभी रेट किया है आपने? मेरे ख्याल से हम सबने अपने आप को रेट ही नहीं किया कभी। अब आप करना चाहते हैं Business, कोई Business आपसे ग्रो होगा अगर आपको ये नहीं पता कि आपको क्या-क्या नहीं पता। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये पूछना है कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनके साथ ये सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है, जिनके अंदर में सबसे कम स्किल्स होती हैं। अगर आपको चेस खेलना नहीं आता और आप थोड़ा बहुत रूल समझ गए तो आप सबसे ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हो गए। तो जितनी कम स्किल उतना ही ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस होता है Dunning Krugger Effect में। मैं जब भी किसी को इंटरव्यू करता हूँ तो मैं सबसे पहले उसकी लॉजिक, उसकी रीजनिंग चेक करता हूँ। लोग एक्सपेक्ट करते हैं बीस, तीस, पचास, साठ हज़ार रुपये की सैलरी और उनके पास कॉमन सेंस नहीं है छोटी छोटी चीज़ों को जब मैं उनसे पूछता हूँ अपने बारे में कुछ अच्छी चीज़ें बताओ, ख़राब चीज़ें बताओ, या एक पर्टिकुलर सिचुएशन में तुम फंसे हो, आप इस कंडीशन में कैसे कैसे डील करेंगे, ये सब लॉजिक के क्वेश्चंस होते हैं। बेसिक सिंपल लॉजिक नहीं आती तो कैसे उनको वो नौकरी मिलेगी। आप जब कभी कहीं नौकरी करेंगे तो आप कुछ लिखेंगे, मेल लिखेंगे, चिट्ठी लिखेंगे, किसी को इन्फॉर्मेशन देंगे, किसी से बात करेंगे, उसमें आपकी छोटी छोटी ग्रामर की मिस्टेक्स सामने वाले को बता देती है कि आपको कुछ नहीं पता। आपको शायद आता हो तब भी बता देती है कि आपको कुछ नहीं पता, क्योंकि आपको लगता है कि आपकी ग्रामर बहुत अच्छी है और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमको greatest of the greatest opportunities मिले दुनिया में। जब आप <laughs> किसी तरह से एक हायर लेवल पे पहुंच गए, मैनेजर बन गए और लोगों के साथ आपको बातचीत करनी है, तो आपको समझना होगा सामने वाले के इमोशंस। क्या आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस इतनी है कि आप सामने वालों को समझ सके, पकड़ सकें? तो फिर कौन है जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है? हम सब। अब सवाल उठता है क्यों है ऐसा, क्यों है कि हम सब के सब इतनी बड़ी प्रॉब्लम को हम देख ही नहीं पाते हैं? इसके पीछे वजह है पॉकेट्स ऑफ गैप। आप अगर किसी चीज़ को जानते हैं तो वो चीज़ आप पकड़ सकते हैं कि हाँ मुझे ये ये काम आता है, लेकिन उस काम के अलावा और क्या-क्या चीज़ जानना चाहिए वो तो गैप है। गैप हमारा ब्रेन पकड़ नहीं पाता है। डनिंग क्रूगर ने 1999 में जब इस चीज़ को खोजा था तो उन्होंने एक रियलाइज़ किया कि जिन लोगों की स्किल्स बहुत कम होती है, जिनका नॉलेज बहुत कम होता है, उनको ये झटका डबल रूप में लगता है। सबसे पहला कि वो भी आप जैसे मिस्टेक्स करते हैं और उस मिस्टेक्स की वजह से एक बैड डिसीजन होता है, लेकिन उसके बाद से भी बड़ा नुकसान होता है। हम सबकी लाइफ में हमारी गलतियाँ सोने की खान होती हैं। अगर कोई आदमी अगर अपनी लाइफ में ग्रो करता है, बहुत ग्रो करता है, तो अपनी गलतियों की वजह से करता है। और ये बेचारे उनकी लैक ऑफ नॉलेज की वजह से उनको लगता है कि उनकी गलतियाँ नहीं थी, वो लक था, उनका बैड लक था, इसलिए वो इस काम को सही तरीके से नहीं कर पाए। अगली बार फिर से करेंगे तो सही हो जाएगा। अब मुद्दा ये है कि हम सब के सब Dunning Krugger Effect को देख नहीं सकते। कैसे इसको हम ओवरकम कर सकते हैं, कैसे इसमें से बच सकते हैं? दो तरीके हैं बस, दो ही, और कोई तरीका नहीं है। सबसे पहला फीडबैक, फीडबैक और फीडबैक। और दूसरी चीज़ है अपनी नॉलेज बेस को बढ़ाइए। एक बहुत पुरानी कहावत है, किसी बेवकूफ़ से बहस नहीं करना चाहिए, लेकिन इससे पहले आप ये पक्का कर लीजिए कहीं वो इंसान किसी बेवकूफ़ से तो बहस नहीं कर रहा है, मतलब आपसे। <laughs> आपको पता है मैंने ये सारे के सारे courses क्यों स्टार्ट किए? क्योंकि बेसिक बेसिक चीज़ें जो मुझे लगता था कि सबको पता होगा, नहीं पता है। जिनों का एडवांस में रमन महर्षि क्या बोल रहे हैं, बुद्ध क्या बोल रहे हैं, वो सीधे कान में घुस करके ब्रेन में जाकर के ब्रेन के न्यूरॉन्स को डेवलप कर सकती है, लेकिन लोगों को नहीं पता। लोगों को ये भी नहीं पता कि राइट क्वेश्चंस कौन से हैं। जब मैंने BDM स्टार्ट किया था तो मुझे बिल्कुल एहसास नहीं था मैं कितने ब्लंडर्स करने वाला था। आप में से बहुत से लोग पूछते हैं मुझसे कि ये BDM का या WBX का, इन courses की कीमत कितनी है, उनको बेनिफिट कितना होगा। अपने लिए बता सकता हूँ कि मेरी लाइफ में इन courses की कीमत कम से कम 2 से 3 करोड़ रुपए फिलहाल है, क्योंकि मैं इतने ब्लंडरस मिस्टेक्स करने वाला था शुरू शुरू में अगर BDM नहीं स्टार्ट किया होता मैंने अपने लिए। इसलिए मैं आप सबको इन्वाइट करता हूँ हमारे साथ इस इफेक्ट को कम करने के लिए। हमारे सारे के सारे courses आपके Dunning Kruger effect को कम करके आपको बेहतर और बेहतर बनाने की कोशिश है। तो क्या लगता है इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई नॉलेज गैप कम हुआ? अगर कम हुआ है तो मैं आपका एक समरी जानना चाहता हूँ, क्या समझ में आया आपको, आपने कौन सा नेक्स्ट स्टेप लिया है इस गैप को कम करने के लिए? ये चैनल मैंने नहीं बनाया है, ये चैनल किसी और ने बनाया है मेरे थ्रू, इसलिए Subscribe कर लीजिए। पता नहीं कौन सा वीडियो आपको कब जगा दे। ठीक है, नमस्कार।